तो स्वागत है साथियों आप सभी का राजस्थान के सबसे लोकप्रिय चैनल Study Exam Academy में। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती की जिन्होंने भी एग्जाम दिया है, जिस भी स्टूडेंट ने इसकी परीक्षा दी है कांस्टेबल की, उनके लिए बड़ी यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आई है। क्योंकि आपने देखा होगा कि आंसर की में बहुत ज़्यादा यहाँ पर गड़बड़ियाँ हमें देखने को मिले मिली थी, जिसके चलते विद्यार्थियों ने आपत्ति दर्ज करवाई थी। टोटल पंद्रह हज़ार आपत्तियाँ दर्ज करवाई है और इसकी जो आंसर की है वो अगले सप्ताह नई आंसर की आपके लिए जारी की जाएगी। बहुत ही बड़ी यहाँ पर न्यूज़ है और आपका रिजल्ट कब जारी होगा ये सबसे बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। इससे पहले मैं आपको एक खुशखबरी देने जा रहा हूँ कि RS 2021 foundation course start किया जा रहा है अठारह नवंबर से Unacademy के ऊपर। Unacademy ऐप को आप प्ले स्टोर के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसलिए Unacademy ऐप को आज ही डाउनलोड करें और यदि कोई भी मित्र आरएस का, पटवारी का, रीट का यदि यदि तैयारी करना चाहता है इन सभी की, तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है। आप Unacademy की टीम के माध्यम से अच्छी ढंग से तैयारी कर सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं पूरी जानकारी। प्रदेश में कुल पाँच हज़ार चार सौ अड़तीस पदों के लिए छः, सात और आठ नवंबर को आयोजित कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की फाइनल आंसर की अगले सप्ताह जारी हो सकती है। इससे पहले पुलिस मुख्यालय ने अभ्यर्थियों को आपत्ति दर्ज करवाने के लिए 12 नवंबर से तीन दिन का समय दिया था। जैसा कि आप सभी को पता है कि तीन दिन का हमारे पास टाइम था। अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक गोविंद गुप्ता ने बताया कि बहत्तर घंटे में अभ्यर्थियों ने पंद्रह हजार आपत्तियां ऑनलाइन दर्ज करवाई है। पीएचक्यू अब एक्सपर्ट से इन आपत्तियों की जांच करवा रहा है। इसके बाद फाइनल आंसर की आपकी जारी की जाएगी। इसलिए कोई भी मित्र घबराए नहीं कि हमारे आंसर की मैं गलत बता रहा था, कोई भी मिस्टेक थी, तो इसलिए घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपकी फाइनल आंसर की जारी की जाएगी। पुलिस मुख्यालय सूत्रों के अनुसार मार्च तक पुलिस कांस्टेबल भर्ती का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। आपका जो रिजल्ट है वो मार्च तक आ जाएगा। कुल पदों के लिए पाँच गुना अभ्यर्थियों को उत्तीर्ण किया जाएगा, पाँच गुना विद्यार्थियों को पास किया जाएगा। टोटल यानी देखें तो सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार विद्यार्थियों को यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और बाद में इनका मेडिकल टेस्ट भी लिया जाएगा। इसलिए आपको बता दें कि आज से ही आप रनिंग की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। जिन विद्यार्थियों को लग रहा है कि मेरा सिलेक्शन हो सकता है, अच्छे नंबर यदि आपके आ रहे हैं तो आप विशेष तौर से फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा उसके कुछ टाइम बाद ही आपका फिजिकल यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। पाँच किलोमीटर की रनिंग होगी जिस पर आप विशेष तौर से ध्यान दें और अधिक आपको ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपने अभी तक Study Exam Academy चैनल को तोड़ मरोड़ कर लाल बटन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि जैसे इसकी फाइनल आंसर की आएगी या इसका रिजल्ट आएगा तो आपको सबसे पहले इसकी न्यूज़ मिल सके। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।